हेलो फ्रेंड्स कैसे आप लोग फ्रेंड्स आज मैं आपको 14 लेसन देने जा रहा हूं जो मैंने नया सीरी शुरू किया है माउथ होगन का आज मैं आपको 14 लेसन देने जा रहा हूं इसके पहले मैं आपको 13 लेसन दे दिये हैं उमीद है आपने देखा होगा आपने प्रैक् चैनल में जाके आप टाइब कीजिए जैसे आपको लेसन अगर वन खोजना है तो टाइब लेसन वन माउठ और गन नुज सिरीज मैंने पहले भी लेसन बनाया था वो सब पुराने हैं तो उससे आपको नहीं देखने से भी चलेगा आप नया वाला लेसन देख लिजिए आप इसलिए new series type किजेगा mouth organ lesson 1 new series दन यहीं गतो अगर आपको lesson 2 चाहिए तो यह टाइब lesson 2 mouth organ new series तो आपको lesson 2 मिल जाबे स्टाशिए आप हर एक lesson को सकते हैं you can search the lessons तो आज में तो अभी तक आपने क्या-क्या सीक्लिया होगा थर्टी लेसन में आपको बता दूं आपने सरगम बजाना सिख रहे होगा तीन ओक्टेव में फ्लुएंटली आपने बजाना सिख रहे होगा आपने सिंगल नोट बजाना सिख रहे होगा कैसे आप जिस होल में फूक रहे हैं उसी होल से आवाज निकाल पा रहे होंगे और जिस होल में खीच रहे हैं उसी होल से आवाज निकाल पा रहे होंगे ये आप कर पा रहे होंगे अलंगकार सापने प्रैक्टिस की होंगे इसलिए आप तीनों आक्टेव पे अच्छी तरह से आपका होट, सौरी, माउथ होगर मूफ करता होगा, आप किसी भी आक्टेव से दूसरे आक्टे में आसानी से नोट बजा पा रहे होंगे इतना जरूर आप कर पा रहे होंगे अगर आप नहीं कर पा रहे हैं तो आपको और थोरा सा अलंगकार स्प्रैक्टिस करने हैं पड़ेगा, ताकि आप हाफ ने न लगें तो इसलिए सांस को आपको कंट्रोल करना है कंट्रोल करने का मैं आपको एक्साइज बता देता हूँ क्योंकि ये आपको बहुत ही फायदा देगा जब आप गाने बजाएंगे तो क्योंकि जब आप बजा रहे होते हैं गाना तो आपको देखे सांस भी लेना है और बजाना भी है वैसे जब आप फूकते हैं और खीषते हैं तो आपका आप सांस ले रहे हैं नहीं तो आपका जो फ्लो है गाने का वो ब्रेक हो जाएगा, ठीक है, तो आपको क्या करना है, आपको ताकि आप अच्छी तरह से फूख सके और खी सके, आपका जो डम है वो बना रहे, आपका जो ब्रीधिंग है वो भी नेचुरली चलता रहे, without affecting the song, without affecting the playing, कैसे आप कर सकत अब बताता हूं, आपने सरगम सीख लिया है, तीनों octave पे आपको ये करना है, आप पहले middle octave ले लिजए, middle octave में आपको सा बजाना है, ठीक है, आप सा आप जितनी देर तक बजा सकें, ठीक है, प्रेशर मद डालिए, comfortably आप जितनी देर तक ब्लो कर सकें, आप ब्लो करते रह करें फिर जब वो जाए फिर आप री में आई कि विसे आपको सरक्रम को बजाना है वैंड Suture में फिला यूँ C अर्वियर अब दो दिन प्रैक्टिस करें बार में भी अप्रक्टिस इसे पाँ प्रेक्टिस करें इससे आपका जो breathing है वो control होगा आपका जो dumb है वो बढ़ेगा और बाद में गाने बजाने में आपको बहुत ही help करेगे जैसे मैं आपको दिखाता हूँ जैसे साथ देखे बजा रहा हूँ हुआ है तो देखे मैं जितना comfortably बजा सकूँ जितना मुझे convenient लग रहा है उतनी देतक में बजा रहा हूँ आप बार बबार में कहरा हूँ आप अगर आप ठोरा देरे खीच आ रहे हैं तो थोज़रे खीचे अगर आप ज्यादा देर थक कम देर तक फूक पार रहें तो कम दे तक भूकिए यह धीडे आपका प्रैक्टिस करते के तक बढ़ेंगा लेकिन आप ज्यादर प्रेशर मत डालिए जितना आप कर पाये उतना ही किजिए जैसे अगर आप इतना ही कर पारें तो इतना ही कीजिए ठीक है फिर रे कहने का मतलब आप आराम से जितना फूख सकें उतना फूखिए और आराम से जितना आप खीच सकें आप खीच के ये नोट बजाईए सरगम बजाईए विताउट पूटिंगे नीप उन यूर ब्रेदिंग ठीक है प्रेशर नहीं डालना है आप जितना आराम से लेकिन जितनी दिए तक आप बज्या सकें आप बज्याईए पहले मेरी लॉइन आप्टेम में कीजिए फिर लॉइन प्रैक्टिस कीजिए फिर है और अगर आप प् फुल आप ब्रिदिंग तक मज जाएं फुल आप पुरा फुकने तक मज जाएं फुल खीचने तक मज जाएं सेवेंटी 75 परसंट तक जाएं आपका जितना आपका दम है उसका आप 75 परसंट आप कीजिए जैसे देखी इसरा से ठीक है यह आपको 10-15 मिनट अगर आप डेली प्रैक्टिस कर पाएं तो इससे आपको बहुत ही फाइदा मिलेगा आप जब आप गाना बजाएंगे तो आपको बहुत दम रहेगा और जब वह जो फ्लो है बजाते पजाते वक्त आपका ब्रीधिंग और वह एक रिदम में ब् उन्हें वYggh B dates every time अधिक है तो आज इसे इतना प्रैक्टिस किजिए बहुत इंपार्टल लेशन है क्योंकि इससे आपका ब्रीधिंग कंट्रॉल होगा एक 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 स्सीज जो आप कर सकते हैं बहुते सींपल एक टिस है था तो मिटेरागले वीडियो में था यह